नमस्कार सौगत है आपका कभी नीज में मैं हूँ रिचा कमल अगर आप योगी सरकार में प्रशासनिक पदपर हैं और लगतार अच्छे काम कर रहे हैं तो आप भी सरकार की नजरों में खटक जाएंगे और आपसे भी इस्तीफा मांग लिया जाएगा आपको जबरन छुटी पर भेज दिया जाएगा या फिर जबरन रिटायर कर दिया जाएगा ऐसा ही कुछ हुआ इमांदार करमटशील और विज्ञान के अंबेड कर कहे जाने वाले सैफई आयूर विज्ञान मेडिकल यूनिवरस्टी के पूर्व कुलपती प्रोफेसर शो में भी मनवाया है ऐसी सक्सियत रखने वाले प्रोफेसर राशकुमार जी के साथ हद तो तब हो गई जब उन्हें जबरन आउकाश पर भेज दिया गया हलाकि इससे पहले भी प्रोफेसर राशकुमार के खिलाफ कई प्रकार की साजिशे हुई थी जिनसे वो निरंतर लड़ते आ रहे थे लेकिन इस बार उनकी इमांदारी पर ब्रश्टाचार आखिर भारी पड़ गया प्रोफेसर साहब ने हमेशा लोगों की समस्याओं को सुना और जल्द से जल्द उनका निस्तारण भी किया उन्होंने अपने सरहनी कार्योंत के द्वारा सपा सुप्री को भी अपना मुरीद बना लिया था प्रोफेसर साहब ने काम ही कुछ ऐसे किये थे जिससे उनका डंग का हर जगए बज रहा था लेकिन कुछ मनमाने लोगों को उनके काम रास नहीं आए और उनके खिलाफ शड़ेंत रच डाला गया और उनसे जबरन पद से निश्कासित कर दिया गया आपको बता दे चिकित्सा जगत में मील का पत्थर साबित हो रहा है प्रोफेसर राशकुमार का सैफ़ई उनिवरस्टी में 31 मई को कारिकाल पूरा हो रहा था लेकिन बिना किसी पूर्व सूचना के 9 मई को उन्हें जबरन रिटायर कर दिया जाता है मामला जब तूल पकड़ रहा है तब कोविड लीव का बाहना बना कर सरकार अपने फैसले को सही ठहराने की जबरन कोशिश कर रही है इसके साथ ही इस तरह के बेवार से आम जन्मानस में अक्रोश है इस तरह के तानाशाही रवये पर सहोगी डॉक्टर्स भी उनके समर्थन में खड़े नजर आ रहे हैं सैफ़ई विश्विद्याले को नए आयामों तक पहुचाने वाले प्रोफेसर राजकुमार को जबरन पद से हटाय जाना अपने आप में ही कई सवाल खड़े करता है एक इमानदार कारिशयली से काम करने वाली शक्सियत को योगी सरकार ने जिस प्रकार अपने पैरो तले रौंदा है उससे अच्छा कारे करने वाले लोगों की अंतरात्मा को अंदर तक जगजोर कर रख दिया है कोरोना संक्रमरकाल में जिस तरह से प्रोफेसर साहब ने अपनी जिम्मेदारी कर निर्वहन किया है उसे कभी भी भुलाया नहीं जा सकेगा उतर प्रदेश आयरविज्यान और देश के जारेमाने प्रख्यात निर्वो सर्जन प्रोफेसर राजकुमार ने अपने बलबूते कड़ी मेहनत और सक्त कार पड़ा ली वह अपने शोधों से अती पिछडी हुई सहफाई उनिवरस्टी में चार चांद लगाते हुए उसे अपने पैरों पर खड़ा कर दिया था उत्तर प्रदेश सरकार ने प्रोफेसर राजकुमार जिनके नाम पांसो से अधिक शोधपत है जिसमें 34 विशेष्टया कोविड पर प्रकाशित उनके मेडिकल साइंस में अभूत्पूर योगदान के लिए यूपी रत्न से सम्मानित किया है पूरे कोविड नाइटीन महामारी के दौर में कोरोना की पहली काम्याप पुस्तक कोविडो लौजी वा कोविड निवारक दवा आरेन बी देकर प्रोफेसर राजकुमार ने पूरे विश्व में भारत का नाम रौशन किया आज जहां लगबग हर मेडिकल संस्थार में ऑक्सीजन की कमी हो रही है वही रात रात भर जाक कर अपने दायत का निर्वान करते हुए प्रोफेसर राजकुमार ने ऑक्सीजन की सप्लाई को निर्बाधित रखा वही सैफाई मेडिकल विश्व विद्याले में अपना कारेभार समालते हुए अपने तेज तर्रार तेवर के लिए जाने जाने वाले प्रोफेसर राजकुमार ने विश्व विद्याले में सभी प्रकार की अनिमितताओं को दुरुस्त करके इटावा जैसे गुंडागर् अनिमितता और अराजकता फैलाए हुए लोगों पर सक्त कारवाई की जो कि वहां के स्थानी माफियाओं को रास नहीं आया नतीजा लगतार वे विभिन माध्यमों से कुलपती प्रोफेसर राजकुमार के उपर तमाम तरह के राजनेतिक दबाओ वा अनरगल आरोप लगाते रहे किन्तो अपनी सास सुत्री वा कड़क कारेशायली के आगे प्रोफेसर राजकुमार ने सब कुछ दुंदला कर दिया लेकिन सरकार ने प्रोफेसर राजकुमार पर इस तरह से कारेवाई कर भरस्टाचारियों और कमीशन खोरों के होसले बुलंद कर दिये हैं को अपने तीन वर्ष के उतक्रेश्ट कार के लिए पद एक्स्टेंशन मिलना चाहिए था उन्हें अपना कारेकाल तक पूरा नहीं करने दिया गया सरकार की इस तरह की नीतिया हर उस व्यक्ति का मनोबल तोड़ती हैं जो बदलाव की ख्वाईश रखता है आपको बता दे अपनी इमानदारी की सजा प्रोफेसर राजकुमार को पहली बार नहीं बुगत्ती पड़ रही जब राजकुमार जी इंस रिशी केस में कारेरत थे तब भी उनके उपर गलत करने का दबाव बनाया जा रहा था के चलते उन्होंने सिर्फ चंद लाइन में ही अपना इस्तीफा लिख दिया था वहाँ पर भी खेल देखिए चंद लाइन में लिखा इस्तीफा विरोधियों के दबाव में बिना कारण पूछे सुईकार कर लिया जाता है अब देखना है कि इमानदारी से अपनी जिम्मेदारियों का निर्वहन करने वाले प्रोफेसर राजकुमार को अभी और कितनी कीमत चुकानी होगी इस सफेद पोश ब्रस्टाचारियों की दुनिया में अगर आप हमें यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें हमारा चैनल कभी न्यूज और बेल आइकन टैप करें ताके आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे हमारे हर वीडियो के अपडेट का और अगर आप हमें फेस्बूक पर देख रहे हैं तो लाइक करें हमारा फेस्बूक पेस कभी निए